नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। आज हम आप लोगों को सॉल्व कराने जा रहे हैं सेट नंबर 25, 2018 का सेट नंबर 25 आज हम आप लोगों को सॉल्व कराएंगे। ठीक है, तो आप लोग चलिए अब देखते हैं। एमबी पब्लिकेशन की बुक है और ये सीजीएल का 2018 का सेट नंबर 25 है। सेट नंबर 24 तक की वीडियो अपलोड हो चुकी है, जा करके आप लोग ज़रूर देख सकते हैं उसे, बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ाया गया है। और 2019 का भी जितने भी सेट हैं एमबी पब्लिकेशन के, वो सारे सेट जो हैं वो सॉल्व कराए जा चुके हैं, उसे भी आप अच्छे से देख सकते हैं, समझ सकते हैं। बहुत ही बेहतरीन अंदाज में आप लोगों को के लिए सॉल्व कराया गया है। ठीक है, चलिए आज का जो सेट है उसमें थोड़ा टिक लगा हुआ है सारे क्वेश्चन पे, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये सेट पहले से ही सॉल्व था मेरे बुक में, तो टिक लगा हुआ ही मुझे मिला, इसलिए मैं ऐसे ही आप लोगों को सॉल्व करा रहा हूँ। बाकी सेट्स में ये टिक नहीं लगे होते हैं, आप बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए अब हम देखते हैं, थोड़ा बहुत तो मैनेज करना पड़ेगा आप लोगों को, कभी-कभी हो सकता है ऐसा हो। ठीक है, चलिए अब हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए दी लिखा क्या हुआ है, थोड़ा जूम कर लेते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है the enemy will have seized the fort before nightfall. ठीक है, एक बात देखिएगा, इसका हमें पैसिव बनाना है। इसका हमें क्या बनाना है, पैसिव बनाना है। विल हैव का पैसिव बनेगा विल हैव बीन, ये हमेशा ध्यान रखिए। अगर हैज़ है या हैव है तो उसका हैज़ या हैव बीन बनेगा पैसिव। ठीक है, तो सेम उस तरीके से विल हैव का क्या बनेगा, विल हैव बीन. हैड का क्या बनेगा passive, had been, had been plus verb की थर्ड फॉर्म तो लगानी ही पड़ेगी। ठीक है ना, तो विल हैव सीज्ड का विल हैव बीन सीज्ड कहाँ लिखा हुआ है, जिस ऑप्शन में लिखा है वो सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में वुड हैव बीन लिखा है, गलत। ऑप्शन नंबर बी में विल बी सीज्ड लिखा है, गलत। ऑप्शन नंबर सी में विल हैव बीन लिखा हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। हमने आप लोगों को बताया है कि इस सेट में टिक लगा हुआ है सही पर, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसे देखिएगा, थोड़ा सा मैनेज कीजिएगा। आज की वीडियो सिर्फ ऐसी, कल से सही हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। टू है जम्बल्ड सेंटेंस, और बहुत ही बेहतरीन अंदाज में हमने जम्बल्ड सेंटेंस सॉल्व कराया है। ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि कौन सा ऑप्शन होगा और क्यों होगा, ये कमेंट करके बताइएगा आप लोग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चैप्टर, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, नोटोरियस। नोटोरियस का मतलब होता है कुख्यात। ठीक है, कोई बुरे कारण से फेमस है उसे हम नोटोरियस बोलते हैं। और देखिए इसका हमें लिखना है एंटो, तो क्या हो जाएगा फेमस। फेमस का मतलब प्रसिद्ध, और ध्यान दीजिएगा फेमस के साथ हम फॉर प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, फेमस फॉर होता है। ठीक है, और फेमस और नोटेबल, नोटेबल का भी मतलब फेमस ही होता है, इसके साथ भी हम फॉर प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं। ठीक है, और देखिए विसियस, विसियस का मतलब एकदम बहुत ज़्यादा कुख्यात ही बोल सकते हैं विसियस को, ठीक है, विसियस क्रिमिनल होता है। इनफेमस का मतलब जो फेमस ना हो। और डिसग्रेसफुल आप लोग कमेंट करके बताइएगा डिसग्रेसफुल का मतलब क्या होता है, ठीक है। नोटोरियस का मतलब क्या होता है, नोटोरियस का मतलब कुख्यात होता है। बात इतनी समझ में आ गई। अगर हमें फॉर प्रीपोजिशन से और चीज़ें देखनी हो तो हमें क्या देखना है ज़रा देखिएगा। नोटोरियस का मतलब होता है कुख्यात, ठीक है। हमने बताया फेमस के साथ फॉर प्रीपोजिशन लगता है जिस चीज़ के लिए कोई प्रसिद्ध है। एटोन फॉर होता है, एटोन फॉर का मतलब पश्चाताप करना होता है, इसके साथ भी हम फॉर प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, ठीक है ना। फेमस फॉर होता है, एटोन फॉर होता है। उसके बाद आज के ही हमने वीडियो एडजेक्टिव जब सॉल्व करा रहे थे, बहुत बेहतरीन तरीके से लाइव क्लास चल रही है ग्यारह बजे, आप लोग जुड़ सकते हैं, ठीक है। कंपेंसेट फॉर होता है, कंपेंसेट का मतलब क्षतिपूर्ति होती है, इसके साथ भी हम फॉर प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, ठीक है। एटोन फॉर भी पूछा गया है, कंपेंसेट फॉर भी पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, मेंटेनेंस की स्पेलिंग क्या होगी। तो एक बात ध्यान दीजिएगा, इस मिस स्पेल्ट याद करने के लिए मेन याद कीजिए, मेन टेन और एंस, ए एन सी एंस, ये तीनों मिला करके बनता है मेंटेनेंस, ठीक है। तो मेंटेनेंस की स्पेलिंग अगर हमें किसी चीज़ की स्पेलिंग याद करनी है तो उसको कई पार्ट में तोड़ करके याद कीजिए, अच्छे से याद हो जाएगा, ठीक। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। दिया गया है दो many European traders visit Puducherry in the sixteenth century onwards, what remain today in a relic of its French past. देखिएगा यहाँ पे सिक्सटीन्थ सेंचुरी की बात कर रहा है, सोलहवीं शताब्दी की बात कर रहा है, यानी पास्ट का टाइम है। और हमने बताया है पास्ट का टाइम कब यूज होता है, अगर कहीं सेंटेंस में पास्ट का टाइम दे दिया गया है, पास्ट का टाइम, ठीक है, पास्ट का टाइम देने पर पास्ट इंडेफिनिट होता है यूज। तो पास्ट इंडेफिनिट में कौन सा ऑप्शन लिखा गया है, विजिट verb की फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा गया है। ऑप्शन नंबर नो इंप्रूवमेंट तो होना नहीं है। ऑप्शन नंबर डी में भी विजिट प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखा गया है। सिर्फ बी और सी में से कोई हो सकता है, ध्यान दीजिएगा, बी और सी में से कोई हो सकता है। अब यहाँ देखते हैं क्या होगा। Traders visited Puducherry in sixteen century onward या ऑन सिक्सटीन सेंचुरी ऑनवर्ड्स होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, from sixteen century onwards, onwards होता है, ठीक है ना। और सिक्सटीन सेंचुरी से वो लोग विजिट कर रहे हैं। दो यद्यपि मेनी यूरोपियन ट्रेडर्स, बहुत से यूरोपियन ट्रेडर्स जो हैं वो ने विजिट किया है, विजिट किया सिक्सटीन सेंचुरी से, ठीक है, सिक्सटीन सेंचुरी ऑनवर्ड। तो इसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, फ्रॉम सिक्सटीन सेंचुरी और ऑनवर्ड्स होगा। क्या यूज़ होगा, ऑनवर्ड्स यूज़ होगा। तो चलिए यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका जो है वो सही आंसर हो जाएगा। बात इतनी आप लोगों को समझ में आ गई। यहाँ पे फ्रॉम का यूज होगा, सिक्सटीन सेंचुरी से की बात कर रहा है, सो मतलब सोलहवीं शताब्दी से की बात कर रहा है, ठीक है ना, सोलहवीं शताब्दी से, तो ऐसे सेंस में हम फ्रॉम का यूज़ करेंगे। और question number, option number C जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। हम लोग आप, हम आप लोगों को बता दें कि विजिट और अप्रोच हमने कई बार बताया है, विजिट, अप्रोच और आंसर, ठीक है, विजिट, अप्रोच और आंसर, इनके साथ हम किसका यूज करते हैं, इनके साथ अगर ये नाउन है तो कोई प्रीपोजिशन यूज नहीं होता, अगर verb है तो कोई प्रीपोजिशन नहीं यूज होता है, लेकिन अगर ये नाउन है तो इनके साथ हम टू प्रीपोजिशन यूज करते हैं। ध्यान दीजिएगा, अगर ये verb है तो कोई प्रीपोजिशन यूज नहीं होता है। यहाँ विजिट जो है वो verb था, इसलिए यहाँ कोई प्रीपोजिशन नहीं यूज हुआ था। लेकिन अगर लिखा जाए ए विजिट टू अमेरिका, ठीक है, ए ये बता रहा है आर्टिकल कि ये विजिट क्या है, नाउन है, ए विजिट टू अमेरिका, ठीक है, ए विजिट टू अमेरिका। अब ऐसे सेंस में विजिट के साथ हम टू का यूज जरूर करेंगे। तो विजिट, अप्रोच और आंसर के साथ हम टू प्रीपोजिशन का यूज करते हैं, जो कि आपके एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है। 2016 में आंसर के बाद प्रीपोजिशन जो है वो कौन सा यूज होता है, ये पूछा गया है, ठीक है। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, ये सारी चीज़ें आप लोगों के बार-बार पूछी जाती हैं, तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें मालूम भी होनी चाहिए। 2016 का सेट नंबर 15 क्वेश्चन नंबर 4 जा कर के देखिएगा। दो हज़ार पन-, दो हज़ार सोलह का सेट नंबर 15 और क्वेश्चन नंबर 4 जा कर के देखिएगा, उसमें पूछा गया है आपका आंसर के बाद वर, ओ, टू आंसर वहाँ पे क्या था, नाउन था। तो जब आंसर नाउन होगा, जब विजिट नाउन होगा, जब अप्रोच नाउन होगा, तो उसके साथ हम टू प्रीपोजिशन का यूज करेंगे। लेकिन आंसर, विजिट और अप्रोच अगर verb है तो उनके साथ कोई प्रीपोजिशन नहीं यूज होगा। इस सेट में आंसर वहाँ पे आप लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। वहाँ पे आंसर जो है वो व-, नाउन था, तो वहाँ पे टू प्रीपोजिशन का यूज करना था, वहाँ अबाउट प्रीपोजिशन का यूज कर दिया था। तो ऐसे क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या दिया गया है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number six. Question number six आपका क्या है, सेक्रेट। सेक्रेट का मतलब क्या होता है, पवित्र, ठीक है। सेक्रेट का मतलब क्या होता है, पवित्र। और हमें एंटोनिम लिखना है, इसका हो जाएगा प्रोफेन। प्रोफेन का मतलब होता है अपवित्र, प्रोफेन का मतलब होता है अपवित्र। परपेचुअल का मतलब होता है अनवरत, यानी कंटिन्यू, एकदम कंटिन्यूअस तरीके से चलने वाला। पॉयस का मतलब क्या होता है, पॉयस का मतलब भी पवित्र होता है, ठीक है। और प्रोफाउंड का मतलब होता है वेरी, मतलब वेरी ग्रेट, लिख लीजिएगा। प्रोफाउंड नॉलेज होती है, आप लोग लिख लीजिएगा, प्रोफाउंड नॉलेज होती है, डीप नॉलेज नहीं, प्रोफाउंड नॉलेज, ठीक है। और डीप नॉलेज नहीं, प्रोफाउंड नॉलेज, ठीक है। किसी चीज़ के बारे में विस्तृत नॉलेज होना प्रोफाउंड नॉलेज का यूज़ करते हैं। प्रोफाउंड नॉलेज पूछा गया है 2019 में। अब अगला देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। It is fortunate that most people in the country are still living from hand to mouth. ये ईडियम है और ईडियम हमें क्या लिखना है, living from hand to mouth का मतलब होता है किसी प्रकार गुजारा करना। देखिए चीज़ें आज के video में आप लोगों को टिक आंसर किया हुआ मिल रहा है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे आप लोग तो समझ में आ जाएगा, ठीक। चलिए Consuming daily what little is earned, ठीक है, जो थोड़ा बहुत आपने कमाया है उसी में आप कंज्यूम करना, ठीक है, वो होता है आपका क्या, किसी प्रकार से गुजारा करना, living from hand to mouth, ठीक है। आप लोगों को एक चीज़ बता दें, लिव से रिलेटेड फ्रेजल verb होता है लिव ऑन। लिव ऑन का मतलब होता है किसी विशेष प्रकार के भोजन को खाकर जीवित रहना। यही होता है लिव ऑफ का भी मतलब होता है लिव ऑफ। लिव ऑफ का मतलब भी होता है किसी विशेष प्रकार के भोजन को खाकर जीवित रहना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम, बातें इतनी समझ में आ गई हैं आप लोगों को। अब एक चीज़ देखिएगा, पीपुल, पीपुल जो है वो पीपुल पब्लिक पुलिस, थ्री पी याद रखिएगा, पीपुल पब्लिक पुलिस, ये तीनों प्लरल नाउन होते हैं, प्लरल काउंटेबल नाउन का यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, question number eight, the loyal watchman was cut to the quick. Cut to the quick का मतलब क्या होता है, अपमानित महसूस करना। When he was accused of theft, loyal watchman जो है वो अपमानित महसूस किया जब वो थेफ्ट का दोषी पाया गया, चोरी का दोषी पाया गया, ठीक है, चोरी का अपराधी पाया गया, तो वो क्या महसूस किया, अपमानित महसूस किया। तो कट टू द क्विक का मतलब होता है अपमानित महसूस करना। ये मीनिंग आपके एमबी के पीछे भी दी गई है, ठीक है। आगे देखते हैं एक्यूज्ड। एक्यूज्ड के साथ ऑफ प्रीपोजिशन का यूज होता है, लेकिन कहाँ होता है ये देखने वाली बात है। एक्यूज्ड के बाद ऑफ लगता है लेकिन तुरंत बाद लगे ये ज़रूरी नहीं है। एक्यूज्ड के बाद अगर कोई दिया गया है आपका क्या, उस अपराध दिया गया, उस अपराध के पहले ऑफ लगाते हैं, ठीक है। एक्यूज्ड ऑफ थेफ्ट तो थेफ्ट के पहले लगेगा, एक्यूज्ड ऑफ मर्डर तो मर्डर के पहले लगेगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, एक्यूज्ड के बाद ढेर सारे वर्ड लिखे हो सकते हैं, उसके बाद मर्डर लिखा हो सकता है या थेफ्ट लिखा हो सकता है, तो हमें ध्यान रखना है उस मर्डर और थेफ्ट के पहले लगाना है, ना कि एक्यूज्ड के तुरंत बाद लगा दीजिएगा, ठीक है। Charge with, C H A R G, charge with, किसी का, किसी पर आरोप लगा देना, आरोप लगाना होता है, चार्ज के साथ विद प्रीपोजिशन का यूज़ करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम क्या दिया गया है, most dispute can be solve amicably. तो मोस्ट डिस्प्यूट अधिकांश डिस्प्यूट, ठीक है, मोस्ट जब अधिकांश के अर्थ में आता है, हमने जो एडजेक्टिव की क्लास ली है, लाइव क्लास 11 बजे होती है, ठीक है, उसमें हमने बताया है कि मोस्ट का यूज जब अधिकांश के अर्थ में होता है तो ज़रूरी नहीं है इसके पहले द आर्टिकल आए, लेकिन जब मोस्ट इंटेलिजेंट, मोस्ट ब्यूटीफुल ये आता है, एडजेक्टिव की सुपरलेटिव डिग्री का यूज होता है, तो वहाँ पे हमें यूज करना पड़ता है आर्टिकल द का ज़रूर, क्योंकि सुपरलेटिव डिग्री होती है। यहाँ मोस्ट डिस्प्यूट्स का मतलब अधिकांश डिस्प्यूट कैन बी सॉल्व्ड, और हमें ध्यान रखना है बी के बाद दो ही verb की फॉर्म आ सकती है, या तो verb की आईएनजी फॉर्म आएगी तो वो एक्टिव वॉइस में होगा, और verb की थर्ड फॉर्म आएगी तो पैसिव वॉइस में होगा। यहाँ पे कैन बी सॉल्व्ड लिखा हुआ है एमिकेबली। एमिकेबली क्या है? एमिकेबली एक प्रकार का क्या है, एडवर्ब है, यानी अधिकांश डिस्प्यूट जो है वो मित्रवत तरीके से एमिकेबली जो है वो सॉल्व किए जा सकते हैं। अनलेस, अनलेस के बाद वन लिखा हुआ है, वन सिंगुलर होता है, इसके लिए आर, आर नहीं इज आना चाहिए, वन के बाद इज आना चाहिए। इसका वन का प्लरल होता है ones, O N E S, ध्यान दीजिएगा, इस वंस और इस वंश में अंतर होता है। ये वंश वन का पॉजिटिव एडजेक्टिव है, जबकि ओ एन ई एस तुरंत एस लग गया है, इसका मतलब ये वन का प्लरल होता है वंश। इन दोनों में अंतर आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो देखिएगा, और अनलेस के साथ हम नॉट का यूज नहीं करते हैं, ठीक। Unless, until, hardly, barely, scarcely, seldom, never, इन सब के साथ हम किसका यूज नहीं करते हैं, नॉट का यूज नहीं करते। तो यहाँ होना चाहिए वन इज और नॉट नहीं लगना चाहिए। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन में आप लोग देखिएगा यहाँ पे कौन से पार्ट में एरर होना चाहिए। पहली बात तो नॉट नहीं लगना चाहिए, दूसरी बात वन के बाद इज होना चाहिए, तो दो पार्ट में इसमें एरर हो गया है, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन अगर आएगा आप लोगों का तो नंबर मिलेगा, सबको बराबर नंबर मिल जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं, दोनों पार्ट में एरर है, यहाँ पे आप, सी में भी एरर है और डी में भी। He was seen, she was seen sitting in the last row. ध्यान दीजिएगा, लास्ट जो है, ठीक है, वो सुपरलेटिव डिग्री होती है लास्ट और लीस्ट, ठीक है। लेट जो है वो एडजेक्टिव की पॉजिटिव डिग्री होती है। एडजेक्टिव में हमने बहुत डिटेल में इन चीज़ों को डिस्कस किया है, जिन लोगों ने नहीं देखा है एडजेक्टिव की लाइव क्लास जा करके जरूर देख लें। लेटर और लेटर कंपैरेटिव डिग्री दोनों होती है और सुपरलेटिव डिग्री होती है लास्ट और लीस्ट। और चूंकि सुपरलेटिव डिग्री के पहले आर्टिकल दा लगता है, इसलिए लास्ट के पहले आर्टिकल दा का यूज यहाँ पर हुआ है। द लास्ट रो लिखा हुआ है, ठीक है। आगे हमें ये देखना है इसमें कि ही वाज सिटिंग, देखिए इसका एक्टिव बनाना है। एक्टिव से पैसिव बनाना हो तो, तो आप लोग जानते हैं, लेकिन पैसिव से एक्टिव बनाना हो तो क्या करते हैं, ये जो verb बी है, verb बी की इज एम आर verb की फर्स्ट फॉर्म होती है, वाज या वर verb की सेकंड फॉर्म होती है, ठीक है, और बीन जो है वो verb की थर्ड फॉर्म होती है बी की, ठीक है। अब देखिए ये verb की सेकंड फॉर्म है, इसको सी की सेकंड फॉर्म बनाइए। सी की सेकंड फॉर्म क्या होती है, सा, और सा किसमें दिया, ऑप्शन नंबर बी में, तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। हमने बताया है कि is am are was were, देखिए verb बी इसकी फर्स्ट फॉर्म होती है is am are was were, sorry is am are, second form होती है वाज या वर, और थर्ड फॉर्म होती है बीन। थर्ड फॉर्म क्या होती है, बीन। अब हमें करना क्या होता है, पैसिव से एक्टिव बनाते समय जो verb बी की फॉर्म होती है उसे मेन verb में एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट करना मेरे इन द सेंस है क्या कि वाज जो है सेकंड फॉर्म है, इसे सी की सेकंड फॉर्म बनाइए, और सी की सेकंड फॉर्म होती है सा, और सा देखिए तुरंत लगा दिए, ये तरीका होता है। सा बाकी किसी में नहीं दिया है। ऑप्शन नंबर ए में सी दे दिया गया है, ऑप्शन नंबर बी में हैड सीन दे दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी में हैड सीन दे दिया गया है। सिर्फ ऑप्शन नंबर बी में सा दिया गया है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं question number 11, one who is indifferent to art and culture. One who is indifferent to art and culture क्या हो जाएगा आप लोग देखिएगा। वन, वन वन है, वन एक इंडेफिनिट प्रोनाउन होता है, उसके बाद चूंकि ये व्यक्तियों के लिए आता है और हु एक रिलेटिव हु क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन के बाद आने वाली जो verb है वो अपने एंटीसीडेंट यानी अपने पहले वाले के अकॉर्डिंग आती है। वन के बाद हु लिखा हुआ, वन के पह-, हु के पहले वन लिखा हुआ, वन के अकॉर्डिंग आर इज आया हुआ है, वन के हिसाब से इज आएगा। और अगर वन का प्लरल वंस लिखा हुआ है तो इसके लिए आर आएगा। और ये ओ एन ई और एपो-, ये एस लगा हुआ है, एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है, ये क्या होता है, ये वंस वन का पॉजिटिव एडजेक्टिव है, ये किसी नाउन के पहले ही आएगा, बाकी कहीं नहीं आएगा, अकेले कभी नहीं आ सकता है, अकेले इसको छोड़ नहीं, नहीं सकते हैं, ठीक है। जैसे छोटे बच्चे होते हैं उनको अकेले नहीं छोड़ सकते हैं, वैसे ही वंस जो है वो छोटा बच्चा है, इसको हम अकेले नहीं छोड़ सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। इनडिफरेंट के साथ टू प्रीपोज, हमें, हमें क्या करना है, देखिए हमें ध्यान देना है एरर, मतलब हमें ग्रामर समझना है, भले से ये वन वर्ड है, one who is indifferent to art and culture philistine होता है, ठीक है ना, आप लोग करेक्ट कर लिए। अब चलिए देखते हैं इनडिफरेंट के साथ टू प्रीपोजिशन का यूज होता है। इनडिफरेंट का मतलब होता है उदासीन, और इनडिफरेंट के साथ कौन से प्रीपोजिशन का यूज होता है, टू प्रीपोजिशन। 2017 में पूछा गया है ये, ठीक है, सीजीएल में या सी, सीजीएल में पूछा गया 2017 के, तो आप लोग ध्यान दीजिएगा इसे। इनडिफरेंट के साथ हम टू प्रीपोजिशन का यूज करते हैं, ठीक। आगे देखते हैं question number 12, the India census study highlight. India census study जो है वो हाईलाइट करती है, ये हाईलाइट जो है वो verb है। इंडिया सेंसस स्टडी जो है वो सब्जेक्ट हुआ और हाईलाइट क्या है, verb है। अब आप ही बताइए, पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। इंडिया सेंसस स्टडी में study subject, India census study singular है, स्टडी चूंकि सिंगुलर है, क्या हाईलाइट आना चाहिए? हाईलाइट तो सिंगुलर प्लरल verb हो गई। अगर इसमें यस लगा करके या यस लगा करके ही तो हम सिंगुलर बनाते हैं, तो हाईलाइट्स होता तब तो सही होता ये, इसलिए ये गलत लिखा गया है। तो नो इम्प्रूवमेंट तो हो ही नहीं सकता है, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी में भी हाईलाइट, ए में भी हाईलाइट दे दिया, जबकि स्टडी सिंगुलर है इसलिए हाईलाइट्स आना चाहिए, verb सिंगुलर verb आनी चाहिए। ऑप्शन नंबर बी में भी ऐसा नहीं किया है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन नंबर डी में ऐसा किया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question number 13, one who embraces voluntary death for the sake of one's country, उसे हम बोलते हैं क्या, मॉर्टियर, ठीक है, उसे हम क्या बोलते हैं, मॉर्टियर। तो ये हो जाएगा आपका ये, ठीक। हमने बताया भी है कि वन जो है वो इंडेफिनिट प्रोनाउन होता है और ये सिंगुलर होता है। हु रिलेटिव प्रोनाउन है, रिलेटिव प्रोनाउन के बाद आने वाली verb जो है वो अपने एंटीसीडेंट के अकॉर्डिंग आती है, चूंकि वन सिंगुलर है इसलिए इम्ब्रेसेस आया है, ठीक है। वॉलेंट्री डेथ ये तो ऑब्जेक्ट हो गया, for the sake of one's country, तो वंस जो है वो अपनी कंट्री के लिए, वन के लिए अपने की मीनिंग क्या आती है, वंस आती है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 14, the student often go about their business. हमें तुरंत नहीं पढ़ना है, हमें क्या करना है, पहले ऑप्शन को देखना है। ऑप्शन ये सी से स्टार्ट हुआ है, ये भी सी से, ये बी से, ये ए से, सी बी ए में से कोई भी होता है। चलिए देखते हैं, अब देखते हैं सी, सी बी ए, पहले बी देख लेते हैं। But for the student of Saint Ambrose high school it no longer dictates their day, ठीक है, ये होगा। या पहले हम लिखेंगे a bell can sound gloomy और cheer, cheerful depending on when it rung. एक बेल जो है वो साउंड कर सकती है ग्लूमी या चीयरफुल, कोई उदासी भरा साउंड कर सकती है या चीयरफुल साउंड कर सकती है, डिपेंड करता है कि उसे बजाया कैसे जाता है, ठीक है। तो सी पहले आना चाहिए, फिर आना चाहिए क्या B, but for the students, लेकिन स्टूडेंट के लिए of the Saint Ambrose high school it no longer distracts their day. फिर आना चाहिए D, it has been scrapped in favour of music which now breaks up the time table of the school. फिर आना चाहिए A, the student often go about their business singing along the corridors. अब एक बात आप लोग देखिएगा, इसे आप लोग सॉल्व कीजिएगा, ठीक है, इसे आप लोग सॉल्व कीजिएगा। अगर ये नहीं आता है तो इसे कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि चौदहवां क्वेश्चन समझ में नहीं आया, नेक्स्ट डे हम डिस्कस कर देंगे, ठीक है। कुछ में दिमाग लगाना आपका ज़रूरी है, लगना। प्रिकैरियस का मतलब होता है खतरनाक, पेरिलस और प्रिकैरियस का मतलब होता है खतरनाक। एक होता है पेरिलस, ठीक है, और एक होता है प्रिकैरियस, इन दोनों का मतलब होता है क्या, खतरनाक। अब देखिए खतरनाक की साइनो लिखना है, खतरनाक का साइनो डेंजरस होगा। एबंडेंट का मतलब होता है पर्याप्त, एकदम प-, मतलब वैल्यूएबल का मतलब होता है कोई चीज़ वैल्यूएबल है, ठीक है, तो उसे हम क्या बोलेंगे, वैल्यूएबल बोलेंगे, ठीक। तो बातें इतनी क्लियर हुई कि आपका प्रिकैरियस का क्या हो जाएगा, डेंजरस। स्टेरिल का मतलब होता है, स्टेरिल का मतलब होता है बंजर, ठीक है, स्टेरिल। बैरन का मतलब भी बंजर होता है। प्योर आप लोग जानते हैं। प्रोडक्टिव कोई चीज़ उपजाऊ है। सॉलिड का मतलब तीक्ष्ण होता है, ठीक है। नंबर 17 देखते हैं क्या दिया हुआ है। In the northern suburbs of Bengaluru, home to the bulk of the information technology industry, the water crisis is even worst, ठीक है। तो यहाँ क्या होना चाहिए, why water crisis is worst जो है वो सुपरलेटिव डिग्री है। पहली बात, वर्स्ट क्या है, वर्स्ट एक प्रकार की सुपरलेटिव डिग्री है, बैड वर्स वर्स्ट होती है, आर्टिकल दा भी लगेगा यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री के पहले, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 जो है वो देखिए, हमने बताया है कि कुछ क्लोज टेस्ट कुछ हैं ऐसे भी हैं जो क्रॉस हैं। क्रॉस का मतलब क्या है कि आधे इसमें दिए गए आधे दूसरे पेज में दिए गए हैं, तो वो सॉल्व कराना थोड़ा सा हमारे लिए डिफ़िकल्ट हो सकता है क्योंकि हमें दूसरे पेज पे जाना पड़ेगा, इसके लिए बार बार पेज इधर उधर करना पड़ेगा। तो मैंने बताया है कि अगर ऐसे किसी सेट में है, सिर्फ एक दो सेट में ऐसा मिलेगा, तो उसका क्लोज टेस्ट जो है वो मैं टाइप कर, मुझे टाइप करना पड़ेगा, तो मैं टाइप करके आप लोगों को सॉल्व करा दूंगा, ठीक है। उस टेस्ट के लिए आप लोगों के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन हम क्या करते हैं, किसी दिन बैठ करके जितने भी क्लोज टेस्ट छूटे हुए हैं ऐसे जो दो पेज में है, ठीक है, बार बार हमें पेज दूसरे पे आना पड़ेगा तो आप लोगों को भी समझ में नहीं आएगा बिल्कुल भी। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, किसी दिन हम टाइप करते हैं और टाइप करके हम आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है, फिर से सॉल्व करा देंगे। आगे देखते हैं एडोलसेंस, इसका हमें क्या लिखना था, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड लिखना है, क्या हो जाएगा, हमें याद कैसे करना है, एडो एड ओल, ठीक है, और सेंस, एड ओल सेंस, यही मीनिंग, मीनिंग हमें तोड़ कर याद करनी रहती है। एड ओल सेंस, जैसे मेन टेन एंस बताए थे हम, वैसे एड ओल सेंस, हमें एडोलसेंस की मीनिंग कैसे याद करनी है, इस तरह से याद करनी है। क्वेश्चन नंबर 24 देखते हैं, सी परफॉर्म्स डिफरेंट रोल्स, वो डिफरेंट डिफरेंट रोल परफॉर्म करती है वेरी कन्विंसिंगली एज, क्योंकि she is a dash actor. As का मतलब यहाँ क्योंकि निकल रहा है। आज की एडजेक्टिव की क्लास में हमने बताया था कि एज एक प्रकार का प्रीपोजिशन भी होता है और एज एक प्रकार का कंजंक्शन भी होता है। लाइव क्लास में ये सारी चीज़ें डिस्कस की जा रही हैं, तो आप लोग ज़रूर जुड़िए, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ जुड़िए। प्रीपोजिशन अगर है तो इसका मतलब निकलता है जैसे, ठीक है, जैसे as a teacher, as a student, तो जैसे कि एक टीचर, जैसे कि एक स्टूडेंट। लेकिन जब इसका कंजंक्शन होता है तो इसका मतलब निकलता है क्योंकि, और इसके बाद सब्जेक्ट प्लस verb आता है, जरूर आता है, ठीक है। तो सी परफॉर्म्स डिफरेंट रोल, वो डिफरेंट डिफरेंट रोल परफॉर्म करती है वेरी कन्विंसिंगली। आगे देखिए कैसे, ये इसके बाद लिखा हुआ एज, क्योंकि she is a dash very actor, very कैसी एक्टर है, तो वेरी वर्सटाइल एक्टर है। वर्सटाइल का मतलब होता है बहुत अधिक गुण वाला, उसके पास उसको पढ़ाई भी आती है, उसको पेंटिंग भी आती है, उसे सिंगिंग भी आती है, उसे डांसिंग भी आती है, वो वर्सटाइल हो जाएगा, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों का गुण रखने वाला। वर्चुअस का मतलब गुणी होता है, लेकिन वर्सटाइल का मतलब होता है ढेर सारी प्रतिभाओं वाला, ढेर सारे गुणों वाला, ठीक है। वोरेसियस का मतलब होता है लालची, वोरेसियस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा लालची, ठीक है। और वर्बोस का मतलब क्या होता है, वर्बोस का मतलब होता है बहुत ज़्यादा बकबक करने वाला, बहुत ज़्यादा बोलने वाला, हम टॉकेटिव बोल सकते हैं, टॉकेटिव बोल सकते हैं। टॉकेटिव के बाद हम बोल सकते हैं गैरुलस, हम गैरुलस बोल सकते हैं, ठीक है।
Garrulous, talkative, chatty, glib, चारों इसके साइनो होते हैं, ऐसे याद कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 25 चलते हैं। क्या दिया गया है? Charles Dickens was different in the style of writing. Charles Dickens जो है was in the different of, was different in, sorry, Charles Dickens was different in his style of, वो, अ, मतलब राइटिंग, वो अपनी राइटिंग के स्टाइल में मतलब एकदम अद्भुत थे कह सकते हैं। From most of his dash in the Victorian era. Victorian era के कंटेम्पोरेरीज, कंटेम्पोरेरीज का मतलब होता है समकालीन। जैसे कि प्रेजेंट टाइम में चार्ल्स डिकेंस हैं और उसी टाइम में कहीं और पे कोई दूसरा हो, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो समकालीन ये होता है। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए, Charles Dickens was different in the style of writing from most of his contemporaries, ठीक है, अपने समकालीन लोगों के से में वो बहुत ज़्यादा क्या थे, राइटिंग की स्टाइल को लेकर के बहुत ज़्यादा डिफरेंट थे इन द विक्टोरियन एरा, ठीक है। बात समझ में आ गई आप लोगों को। यहाँ पे मोस्ट का मतलब, मोस्ट ऑफ हिज कंटेम्परेरीज का मतलब अपने कंटेम्परेरीज में से जो अधिकांश कंटेम्परेरीज थे, अधिकांश के अर्थ में आ रहा है ये। और डिफरेंट तो आप लोगों को मालूम ही होगा। एक बात आप लोगों को बता दें, डिफर, डिफर के साथ फ्रॉम प्रीपोजिशन का यूज होता है, लेकिन डिफर इस डिफर फ्रॉम का मतलब होता है डिफरेंट फ्रॉम, इस डिफर फ्रॉम का मतलब होता है क्या, डिफरेंट फ्रॉम। एकदम गूढ़ ज्ञान है ये, बिल्कुल डिफरेंट फ्रॉम, ठीक है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डिफर फ्रॉम का मतलब डिफरेंट फ्रॉम, और एक होता है डिफर विद। डिफर विद का मतलब होता है किसी से डिसएग्री होना, डिफर विद का मतलब होता है डिसएग्री विद, ठीक है। डिफर फ्रॉम का मतलब डिफरेंट फ्रॉम और डिफर विद का मतलब डिसएग्री विद। बातें इतनी समझ में आई होंगी आप लोगों को, तो आप लोग पूरी वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो हो सकता है थोड़ी लेट में ही अपलोड हो, बट डेली वीडियो अपलोड करने की मैं पूरी कोशिश करूंगा, बिकॉज बहुत लोगों की रिक्वेस्ट आती है कि सर एमबी की बुक ज़रूर अपलोड कीजिए, ठीक है। तो वो मैं रात में ही चाहे रिकॉर्ड करके, चाहे दिन में, मैं चाहे जब एक टाइम आपका 7 बजे है, लेकिन हो सकता है 7 बजे अगर ना अपलोड हो तो 10 बजे तक आप लोगों की वीडियो अपलोड ही हो जाएगी। So thank you.